हेलो फ्रेंड्स, अभी सुबह के 10 ही बज रहे हैं और बालकनी में देखिए बहुत तेज धूप हो रखी है। मौसम में बहुत ही तेजी से बदलाव आ रहा है, तो इस मौसम को देखते हुए ही सोचा कि क्यों ना ऐसा नाश्ता या डिनर बनाया जाए जो कि बिना तेल मसालों का बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो। बच्चों को आप चाहें तो Tiffin में दे दें या हस्बैंड के लंच बॉक्स में। तो इसलिए सबसे पहले यहाँ पर एक कप चावल और आधा कप चना दाल ले ली है। और अब हम क्या करेंगे कि इस चावल और दाल को अच्छी तरीके से धुलकर भिगो देंगे। तो कम से कम इन्हें हमें तीन घंटे के लिए ज़रूर भिगोना है। आप चाहे तो इन्हें ओवरनाइट भी सोक करके रख सकते हैं। तो ये देखिए दोनों ही बहुत अच्छी तरीके से फूल गए हैं। अब हम क्या करेंगे कि सारा ही एक्स्ट्रा पानी को निकाल देंगे और अब एक मिक्सी जार में इन दाल और चावल को हम डाल देंगे। तो यहाँ पर इन्हें हम दो बैचेस में पीसने वाले हैं। तो एक बैच को डालने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे ग्राइंड करके ले लेंगे। अगर आपको पीसते समय ये थोड़ा ड्राई लगे तो आप इसमें एक चम्मच पानी और डाल सकते हैं। और देखिए इस तरीके से एकदम फाइन पेस्ट बनाकर इनका रेडी करना है। तो इसे तो हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और ऐसे ही हम दूसरे बैच को भी ग्राइंड करके ले लेंगे। और कोशिश ये करें कि बैटर को थोड़ा थिक ही रखें, क्योंकि बाद में हम बैटर की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। तो यहाँ बैटर तो बनकर रेडी है। आप चाहें तो इससे इंस्टेंट नाश्ता भी बना सकते हैं। और इस पेस्ट को एक डब्बे में ट्रांसफ़र करने के बाद इसे एक मिनट तक अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। फिर हम क्या करेंगे कि डब्बे का ढक्कन लगाकर इसे अच्छी तरीके से फर्मेंट होने देंगे। गर्मियों के समय में सात से आठ घंटे में ये आराम से फर्मेंट हो जाता है। अगर सर्दियों का समय है तो इसे दस से बारह घंटे भी लग सकते हैं। तो ये तो बात हुई कि आप फर्मेंट करके नाश्ता कैसे बनाएंगे, लेकिन अगर आप इसे बिना फर्मेंटेशन के बनाना चाहते हैं तो आप क्या करें कि जब इसे आप ग्राइंड करें तो उसमें आप थोड़ी सी दही ऐड कर लें और थोड़ा सा नींबू का रस डालने से इसमें अच्छा सा खट्टापन आ जाता है, क्योंकि फर्मेंटेशन करने पर भी ऐसा ही होता है। तो ये देखिए फर्मेंटेशन के बाद बैटर हमारा काफ़ी फूल गया है और ये काफ़ी जालीदार दिख रहा है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे एक मिनट तक अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे कि सारा ही बैटर अच्छी तरीके से स्मूथ हो जाए। अब हम क्या करेंगे कि इस बैटर से चार तरह के नाश्ते बनाकर तैयार करेंगे। तो है ना मजे की बात कि एक ही बैटर से आज हम चार तरह के नाश्ते बनाकर तैयार करेंगे, वो भी सुपर हेल्दी और सुपर टेस्टी। तो पहली recipe बनाने के लिए यहाँ पर हमने तीन चम्मच बैटर को ले लिया है। अब उसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच अदरक और मिर्च के पेस्ट को। यहाँ पर मैंने एक इंच अदरक और दो से तीन हरी मिर्चों का पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया था। इन सभी चीज़ों को हम बैटर में अच्छे से मिक्स दे देंगे।
नाश्ता बनाने से पहले कुछ हम और तैयारी कर लेंगे। किसी गहरे बर्तन को हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो मैंने यहाँ एक केक टिन को रेडी कर लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह किसी भी डब्बे का यूज़ कर सकते हैं। और इधर कढ़ाई में दो ग्लास पानी डालकर उसके अंदर हम स्टैंड डाल देंगे और इसे कवर करके अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। और अगर आपके पास स्टीमर की व्यवस्था है तो आप उसे भी ले सकते हैं। इधर केक टिन में मैंने बटर पेपर भी लगा लिया था। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि बैटर में यहाँ हम एक चम्मच तेल डालेंगे, साथ ही वन फोर्थ चम्मच इनो को मिक्स करेंगे और यहाँ पर आप तेल को बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे, उससे नाश्ता हमारा गले में अटकता नहीं है। तो यहाँ इनो को हमें पूरे ही बैटर में बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अब हम क्या करेंगे कि इस बैटर को केक टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे और अब फटाफट से उस कढ़ाई में रख देंगे जिसमें हमने पानी गर्म होने रखा है। यहाँ इसे हम 10 से 15 मिनट अच्छी तरीके से स्टीम होने देंगे। आपको लेकिन ये टाइम कितना लगेगा तो ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने कितना बैटर का यूज़ करा है। तो मीडियम फ्लेम पर पकते हुए ढोकले को 15 मिनट हो चुके हैं। टूथपिक इंसर्ट करने पर ये एकदम क्लीन आती है। तो यहाँ हमारा ढोकला एकदम रेडी हो चुका है। तो ढोकले को बर्तन से निकालने से पहले इसे हमें कम्प्लीटली ठंडा करना चाहिए, नहीं तो ये टूट सकता है। तो ये देखिए बहुत ही शानदार एकदम जालीदार सॉफ्ट ढोकला बनकर तैयार है। और अब ढोकले को हम कर लेंगे कट। उसके लिए आप क्या करें कि जो रेतने वाला या दांते वाला चाकू आता है उसका ही इस्तेमाल करें। उससे होता यह है कि ढोकला हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से कट जाता है। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट जालीदार ढोकला बनकर एकदम रेडी है। फ्रेंड्स, अक्सर जो आप बेसन का इंस्टेंट ढोकला बनाते हैं ना, उससे इसका टेस्ट काफ़ी डिफरेंट आता है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए फटाफट से इसका तड़का भी रेडी कर लेते हैं। तो इधर दो बड़े चम्मच तेल में हम डालेंगे आधा चम्मच राई, साथ ही दो स्लिट करी हुई हरी मिर्चों को, कुछ कड़ी पत्ते। अब इसमें हम डालेंगे एक पिंच हींग, साथ ही डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और आधा कप पानी। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच चीनी को और चीनी घुलने तक तड़के को हम पका लेंगे। तो लीजिए तड़का भी हमारा रेडी है। अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। इधर ढोकले पर हम डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया, साथ ही डालेंगे ग्रेट किया हुआ फ्रेश नारियल। अब ठंडे हुए तड़के को इस ढोकले के ऊपर डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, जब इस तरीके का लंच आप बच्चों को Tiffin में देंगे तो गारंटीड बच्चे Tiffin फिनिश करके ही आएंगे। और Tiffin ही क्यों, जब एक ही बैटर से चार नाश्ते बनेंगे तो आपके डिनर की भी छुट्टी हो जाएगी। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट जूसी ढोकला हमारा रेडी है। तो चलिए फटाफट से हम दूसरी recipe भी बना लेते हैं। उसके लिए यहाँ पर हमने डेढ़ चम्मच बैटर लिया है, उसमें डाले आधा चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, साथ ही डालेंगे कुछ कटी हुई सब्जियाँ। तो यहाँ मैंने प्याज, गाजर, शिमला मिर्च को डाला है। आप अपने पसंद अनुसार किसी भी सब्ज़ी को डाल सकते हैं। साथ ही डालें टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, कटा हुआ हरा मिर्च, साथ ही डालेंगे खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया और वन फोर चम्मच काली मिर्च पाउडर को और इन सभी को बैटर में हम अच्छी तरीके से मिक्स दे देंगे। यहाँ आप सब्ज़ी की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं और नाश्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा फूला फूला बने, इसके लिए इसमें हमने डाला है वन फोर चम्मच मीठा सोडा। इसे भी बैटर में हम बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स दे देंगे। और अब नाश्ता बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि इधर अप्पे पैन को गर्म होने रख देंगे। उसे अच्छी तरीके से ऑयल से ग्रीस करने के बाद सभी खानों में थोड़ा थोड़ा बैटर फील कर देंगे। तो यहाँ बैटर को हमें बहुत ज़्यादा फील करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे ही ये पकेगा ना तो ये अभी काफ़ी फूल जाएगा। तो दो मिनट मीडियम फ्लेम पर पकने के बाद ये देखिए, ये काफ़ी फूल चुके हैं और इनका कलर हल्का गोल्डन ब्राउन नज़र आने लगा है। तो अब इन्हें हम टर्न कर देंगे और दूसरी साइड भी कवर करके दो मिनट तक सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स, अप्पे बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। इसमें आप वो सब्ज़ियाँ भी डाल सकते हैं जो आपके बच्चे नहीं खाते हैं, उन्हें भी आप इसमें बारीक बारीक कट करके डाल दीजिए। तो ये बहुत ही सॉफ्ट फूला फूला नाश्ता बच्चे बहुत ही आसानी से खा लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये अप्पे काफ़ी जालीदार बनते हैं क्योंकि इसे हमने फर्मेंट किए हुए बैटर से बनाया है। तो चलिए फ्रेंड, बिना देरी हम तीसरी recipe भी बना लेते हैं। इधर हमने डेढ़ चम्मच बैटर को ले लिया है, उसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और लगभग आधा ग्लास पानी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो चलिए बैटर तो एकदम रेडी है। अब हम क्या करेंगे कि किसी नॉनस्टिक तवे को गैस पे चढ़ा देंगे और उस पर पानी डालकर उसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन कर देंगे। और पानी को पोंछने के बाद अब हम लगभग एक चम्मच बैटर को डालकर इसे अच्छी तरीके से फैला देंगे, जैसे कि हम डोसा वगैरह बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से। लेकिन आज हम इस बैटर से चीले बनाने वाले हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर एक चम्मच तेल को डाल देंगे, जिससे कि ये हमें सूखा सूखा सा ना लगे। और जहाँ मैंने तेल डाला है, आप उसकी जगह बटर या घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसके ऊपर बारीक कटी हुई सब्जियों को डाल देंगे। तो मैंने यहाँ प्याज, शिमला मिर्च और गाजर को डाल दिया है। साथ में ही डाला है ग्रेट किए हुए पनीर को। और ये सब्जियाँ हमें फीकी फीकी से ना लगे, इसलिए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा ही चाट मसाला। इन सब्जियों को हम हल्का सा प्रेस कर देंगे, जिससे कि ये चीले पर बहुत ही अच्छी तरीके से चिपक जाए। और लीजिए, दो से तीन मिनट में ही चीला हमारा सिक कर बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार है। अब हम क्या करेंगे कि इसे रोल कर लेंगे और इस रोल को हम कट कर लेंगे, जिससे कि ये देखने में तो सुंदर लगेगा ही, खाने में भी काफ़ी सुविधा रहेगी और आप इसे Tiffin में भी आराम से पैक कर सकते हैं। तो लीजिए, पनीर और सब्जियों से स्टफ चीले हमारे रेडी हैं।
आप चाहें तो इनके इस तरीके से चीले बना लीजिए या इस तरीके से छोटे-छोटे पैनकेक भी बना सकते हैं, जो कि बच्चों को देखने में भी इंटरेस्टिंग लगेंगे और खाने में भी। तो चलिए फोर्थ recipe को भी हम स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ दो चम्मच बैटर में डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा प्याज, साथ ही डालेंगे कुछ कटी हुई हरी मिर्चें, साथ ही डालेंगे खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ पर वन फोर्थ कप चावल का आटा ले लिया है। साथ ही डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और एक चम्मच लहसुन अदरक और हरी मिर्च के पेस्ट को डाल लेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर दीजिए। साथ में ही डालेंगे वन पिंच सोडा और इन सभी चीज़ों को बैटर में हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ हमें पानी वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। आप चाहें तो चावल के आटे को थोड़ा-थोड़ा करके डाल सकते हैं, जिससे आपको पता लग जाए कि आपको कितना चावल का आटा लगेगा। तो लीजिए बैटर तो एकदम रेडी है। अब यहाँ इसके गरम तेल में इसके छोटे-छोटे हम पकौड़े बना लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर ही अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। चावल आटे के कारण ये पकौड़े बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे बनते हैं और फर्मेंट किए हुए बैटर के कारण ये अंदर से काफ़ी जालीदार होते हैं। और मीडियम फ्लेम पर इस पर हल्का सा गोल्डन ब्राउन सभी तरफ से कलर आने पर इन पकौड़ों को हम निकाल लेते हैं। तो इन पकौड़ों का कलर हमें बहुत ज़्यादा डार्क करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए बहुत ही कुरकुरे अंदर से सॉफ्ट पकौड़े बनकर एकदम रेडी है और इनके अंदर का टेक्सचर भी आप देख ही सकते हैं। तो देखा फ्रेंड्स, थोड़ी सी प्रिपरेशन से आप एक ही बैटर से चार तरीके के नाश्ते बना सकते हैं जो खाने में टेस्टी होने के साथ साथ ही सुपर हेल्दी भी हैं। तो फ्रेंड्स, recipe अगर थोड़ी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही नई नई recipe देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नई recipe के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye.